नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे kaun sa Chuna लेना चाहिए। देखिए, हमने एक चूना खाने वाला वीडियो बनाया था, उस वीडियो में हम 15 डे चूना खाने के बाद, ठीक है, हमारा जो हालत हुआ था वो उस वीडियो में हम बोले थे। लेकिन उसमें बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि kaun sa Chuna यूज करें, kaun sa Chuna हम खाएं, तो इस वीडियो में बता रहे थे। देखिए, सबसे बेस्ट होता है पत्थर वाला चूना। अगर आपको मार्केट में मिल रहा है ये पत्थर वाला चूना, तो इसको लाके बाल्टी में डाल दीजिएगा, ओके। एक से दो दिन छोड़ने के बाद वो चूना नीचे बैठ जाता है और पानी ऊपर आ जाता है, तो पानी को सारा फेंक देना है और उसी चूना को रख लेना है, ठीक है। तो पत्थर वाले चूना को ऐसे ही प्रोसेसिंग करके पैकेट में डाल के मार्केट पर अवेलेबल कराए जाते हैं। तो यही वाला चूना लिए थे, इसी चूना को पानी में डाला जाता है। ये जो पैकेट में आते हैं वहाँ पानी की मात्रा थोड़ा ज़्यादा रखते हैं पानी में डालने के लिए, और तंबाकू में इसी को खाया जाता है, उसमें पानी की मात्रा थोड़ा कम होता है। तो यही चूना आपको लेना है, ठीक है। और इसकी मात्रा आपको पता होगा, गेहूं के दाने के बराबर चूना एक कप पानी में, अभी कप कितना बड़ा होना चाहिए आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले, ठीक है। तो आप और भी चीज़ों के साथ पी सकते हैं, जैसे गन्ने के जूस, अनार के जूस। तो ये पानी ही अवेलेबल था, ठीक है, तो इसमें ही पिए थे, ओके। कुछ भाई लोग पूछ रहे थे कि सुबह उठ के हम लोग दो तीन गिलास पानी पीते हैं, तो चूना पानी पहले पिए कि बाद में पिए? तो भाई पहले पी लो, उसके बाद आप पानी पियो, बस चूना पेट के अंदर जाना चाहिए, ओके। और 15 डे चूना पानी लेने के बाद 15 डे हम छोड़ने को बोला था ताकि calcium आपका बढ़ ना जाए, ओके। तो भाई साहब देखिए, ऐसे हम लोग की तरह अगर नॉर्मल इंसान है, थोड़ा डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अगर चूना यूज कर रहे हैं तो 15 डे चूना पानी पीने के बाद 15 डे छोड़ना ही बेस्ट होगा, क्योंकि ऐसे हम लोग नॉर्मल है। जिन लोग को लग रहा है कि calcium की बहुत ही मात्रा कमी है, उसका सिम्टम उसको दिख रहा है calcium कमी का, तो भाई साहब आप कंटिन्यू एक से लेके दो महीना पी लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि 19 से लेके 50 एज वाले को हर दिन 1000 मिलीग्राम calcium चाहिए और 15 प्लस वाले को लिए 1200 मिलीग्राम calcium चाहिए। तो, तो चूना से सारा calcium लेना तो ये सही बात नहीं है। तो जिन लोगों का calcium की बहुत कमी है वो लोग एक से दो महीना आप चूना कंटिन्यू पीजिए, उसके बाद 15 डे पीने के बाद 15 डे छोड़िए, ओके। तो इसी प्रकार चलाइए, कोई दिक्कत नहीं है। और चूना पानी पीने से क्या हुआ इस वीडियो में बता रखे हैं, इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देते हैं, आप जाके देख लीजिएगा, ओके। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।